अस्सलामु अलैकुम दोस्तों 20 मिनट में एक हज और एक उम्रे का सवाब हासिल कर सकते हैं। यानी कोई शख्स ये अमल करता है तो वह एक हज और एक उम्रे का सवाब हासिल कर सकता है। उसके लिए इशराक की नमाज़ पढ़ना होगा। इशराक की नमाज़ क्या है? इसे अच्छे से समझे आप जब फ़ज्र की नमाज़ पढ़ लेंगे, फिर फ़ज्र का वक्त ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि सूरज निकल गया, फिर 20 मिनट गुजर जाने के बाद ये नमाज़ का वक्त शुरू हो जाता है। इशराक की नमाज़ कितनी रकात होती है? इशराक की नमाज़ दो रकात से लेकर आठ रकात होती है। आपको कम से कम चार रकात पढ़ना चाहिए, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आठ रकात पढ़ा करते थे। ये नमाज़ें दो रकात करके पढ़ना है, यानी एक नियत और एक सलाम से दो रकात पढ़ना है। इसी तरह से आठ रकात में चार सलाम होगा। इशराक की नमाज़ की नियत कैसे करें? नियत करता हूँ मैं दो रकात नमाज़ इशराक की नफ्ल वास्ते अल्लाह ताला के मुँह मेरा काबा शरीफ की तरफ अल्लाह अकबर। बस यही नियत करके नमाज़ पढ़ लेना है। इशराक की नमाज़ पढ़ने का फ़ायदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने फ़ज्र की नमाज़ जमात के साथ पढ़ा फिर मस्जिद में बैठकर सूरज के निकलने तक अल्लाह को याद करता रहा, उसके बाद उसने दो रकात नमाज़ पढ़ी तो उसको एक हज और उम्र का सवाब मिलेगा। माशा अल्लाह हज़रत अबू दरदा और हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाहु अन्हो रसूलुल्लाह से रिवायत करते हैं कि आपने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है कि ये आदम की औलाद दिन के शुरुआत में चार रकात पढ़ लिया कर, मैं दिन के आखिर तक तेरा ज़िम्मेदार हूँ। दोस्तों, इस दोनों हदीसों से मालूम हो जाता है कि इशराक की नमाज़ के बहुत ज़्यादा फजीलत और फ़ायदे हैं।